एक महिंद्रा इंजन के टैपेट को एडजस्ट कर रहा हूँ और आज मैं इस टैपेट के बारे में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। ये बहुत मुश्किल काम नहीं है, बहुत इजी है, लेकिन सिर्फ आपका छः मिनट मुझे देना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। ये एक महिंद्रा इंजन है जिसके टैपेट को अभी हम एडजस्ट करने वाले हैं दोस्तों। तो ये देखिए, ये सारे टैपेट आपकी नज़र के सामने दिख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू कहाँ से करेंगे? सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम डैम्पर पुली से। ये डैम्पर पुली का पोजीशन क्या होगा कि हम टैपेट को मिलाना शुरू करेंगे। सबसे पहले डैम्पर पोजीशन का पुली का पोजीशन टीडीसी में होगा, उस टाइमिंग प्लेट के सामने जो दाग था उसके सामने होगा। देन पीछे के साइड में फ्लाईव्हील, फ्लाईव्हील में एक होल है जो इसमें दिखेगा। ये देखिए दोस्तों, ये होल दिख रहा है ना आपको, इस होल को टॉप पे लाना है। तो ये दोनों सिरा जब सामने आ जाएगा तो अपने को चेक करना है आगे से चौथा रॉकर, एक दो तीन, चौथा रॉकर में प्ले नहीं रहेगा और दूसरे रॉकर में प्ले रहेगा। ये देखिए दोस्तों, तब हम लोगों को टैपेट की एडजस्टिंग शुरू कर देना है दोस्तों। अब गेज का साइज क्या रहेगा ये मैं आपको बता दूं, पॉइंट की बात बता रहा हूँ। 0.20 mm से टैपेट मिलेगा एंड 0.40 mm से टैपेट चेक किया जाएगा। भाई 0.20 से मिलाना है और 0.40 से चेक करना है, यानी 0.20 टैपेट में जाना चाहिए, उसके टैपेट क्लियरेंस में 0.20 का गेज जाना चाहिए एंड 0.40 का गेज नहीं जाना चाहिए। अगर 0.40 का गेज जा रहा है इसका मतलब आपका टैपेट सही नहीं मिला है। ये देखिए दोस्तों, हम मिलाना शुरू कर दिए हैं। हमने 0.20 से इसको टैपेट को एडजस्ट कर लिया, देन 0.40 से हम चेक कर रहे हैं उसको तो वो नहीं जा रहा है, लेकिन 0.20 का गेज जा रहा है। इस तरीके से एक ही वॉल्व के दूसरे क्लियरेंस दूसरे वाले वॉल्व में चेक करेंगे, ये देखिए 40 का नहीं जा रहा है एंड 20 का जा रहा है। इस तरीके से हम टैपेट नंबर थ्री चेक करेंगे दोस्तों, इसमें भी सेम कंडीशन रहेगा, 0.20 का टैपेट जाना चाहिए एंड 40 का नहीं जाना चाहिए। इसमें सबसे बड़ी पॉइंट की बात आपको ये देखना है दोस्तों कि इसके अंदर एक वॉल्व के जो अगेंस्ट वाला है ना, उसमें एक कैप रहता है, वॉल्व कैप। इस कैप का ध्यान देना है सामने वाले, उसके टैपेट के सामने वाले वॉल्व में। ये देखिए इस, इस, इसमें, इस टैपेट में इस वॉल्व के कैप को ध्यान रखना है कि अगर 0.20 का गेज एक साइड गया एंड दूसरी साइड वो 0.20 का गेज नहीं गया तो इस वॉल्व के कैप को अपोजिट अपोजिट में चेंज करना है, एक दूसरे में मतलब को चेंज करना है। कई बार क्या होता है कि 0.20 का गेज एक एक, एक साइड हो गया, एक साइड में मिला दिए और 0.40 के गेज से चेक कर रहे हैं तो एक साइड गया एक साइड नहीं गया तो कैप को पलट देना है। ये देखिए दोस्तों, हमने 0.20 से मिला दिया है और 4 से हम इसको चेक कर लेंगे। अब इसको कंप्लीट कर करके टैपेट 4 से इसको हम चेक कर लेंगे।
ये ये देखिए दोस्तों, हम चेक कर रहे हैं इसको अभी। कंप्लीट हो जाइए थोड़ा। तो टैपेट के फंडे को समझिएगा, ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो का जा रहा है एंड ये फोर ज़ीरो का नहीं जाएगा। ये देखिए दोस्तों, दूसरा फोर ज़ीरो का नहीं जाएगा, फोर ज़ीरो का नहीं जाना चाहिए। मैकेनिक के लैंग्वेज में चालीस नंबर, बीस नंबर होता है ये गेज, लेकिन ये एम एम में रहता है। इसी तरह दोस्तों, ये फ़र्स्ट राउंड इसी तरीके से मिलाना है। और फ़र्स्ट राउंड में कौन कौन से टैपेट मिलेंगे आपको? एक, दो, तीन, छः, सात, दस। एक, दो, तीन, छः, सात, दस नंबर का टैपेट फ़र्स्ट राउंड में मिलेगा। Then दूसरे राउंड के लिए हम डैम्पर पुली को घुमाएँगे दोस्तों। एक राउंड पूरा कंप्लीट। ये देखिए, ये हमारा टीडीसी आ गया है दोस्तों दूसरे राउंड के लिए। तो दूसरे राउंड के लिए ये देखिए, टाइमिंग प्लेट में एक दाग है एंड टीडीसी में भी एक दाग है और पीछे का भी सेम पोजीशन रहेगा। इसमें क्या होगा दोस्तों कि पीछे से दसवां नंबर टैपेट क्या होगा, जाम हो जाएगा। पीछे से दसवां नंबर टैपेट, फ़र्स्ट राउंड में तो दसवां हमने मिला दिया। देखिए ग्यारह बारह फ्री है है ना, ये दस नंबर टैपेट जाम है। जब ये टैपेट जाम हो जाएगा दोस्तों, तो इस टैपेट को जाम होने के बाद हमको जो मिलाना है वो ऊपर मिलाने का जो तरीका है वही रहेगा दोस्तों, लेकिन कौन कौन से टैपेट को हमें एडजस्ट करना है ये बता रहा हूँ मैं आपको। इसमें जो एडजस्ट करना है चार पाँच आठ नौ और ग्यारह बारह, चार पाँच आठ नौ और ग्यारह बारह, मतलब चार नंबर से शुरू करेंगे, पाँच नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर, ग्यारह नंबर और बारह नंबर। ये प्रोसेस वही रहेगा, बस सिर्फ इसमें कौन कौन से टैपेट को एडजस्ट करना है इसका ध्यान देना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हम इस टैपेट को उसी प्रोसेस से एडजस्ट कर रहे हैं। प्रोसेस सेम रहेगा कि 0.20 का गेज से मिलाना है एंड 0.40 का गेज उसमें नहीं जाना चाहिए। प्रोसेस सेम रहेगा। बाकी जो मैंने उसके अपोजिट साइड वाले रॉकर में जो बताया था कि वॉल में कैप रहता है, उस कैप को कब पलटना है, जब एक साइड फोर ज़ीरो का गेज ना जाए एंड दूसरे साइड चला जाए तो कैप को पलट देना है। ये देखिए दोस्तों, प्रोसेस सेम है, बस खाली उसको मैंने जो नंबर आपको बताया है कि कौन कौन से नंबर का आपको मिलाना है वो उस पर उस पर ध्यान देना है आपको, एंड प्रोसेस इसका सब सेम रहेगा, इक्वल बिल्कुल। ठीक है दोस्तों, इसी तरीके से ये हमारा टैपेट एडजस्टिंग कंप्लीट हो जाएगा, पूरा का पूरा टैपेट एडजस्टिंग कंप्लीट हो जाएगा। एक बार मैं टैपेट के नंबर को फिर से रिपीट करूँगा। सबसे फर्स्ट राउंड में एक दो तीन छः सात दस मिलाना है एंड सेकेंड राउंड में चार पाँच आठ नौ ग्यारह बारह। बाकी कब मिलाना शुरू करना है ये मैंने आपको बता ही दिया कि डैम्पर पुली का जब वो, वो मैच तीत मैच होगा और फ्लाईव्हील के जब वो आ जाएंगे तब उसको एडजस्ट करना है। इस तरीके से ये कंप्लीट हो।